प्रयागराज के सोराव थाना क्षेत्र के सराय दीना नामक गांव के एक दलित परिवार के मां बेटे को अज्ञात बदमाशों ने धारदार हथियार से मौत के घाट उतार दिया। हत्या की सूचना जैसे ही क्षेत्र में मिली तो क्षेत्र में सनसनी फैल गई। वहीं परिवार वालों का रो रो कर बुरा हाल हुआ है। हत्या की सूचना मिलते ही पुलिस के आला अधिकारी सहित कई थानों की फोर्स घटनास्थल पर पहुंची हुई है। पुलिस के पहुंचते ही लोगों का आक्रोश बढ़ गया और मांग करने लगे कि जब तक मुख्यमंत्री योगी जी या डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य नहीं आएंगे तब तक लाश की अंतिम संस्कार नहीं करेंगे। साथ ही साथ आर्थिक मुआवजा और शस्त्र लाइसेंस परिवार को दिए जाने की मांग करने लगे। वहीं क्षेत्र के जनप्रतिनिधि भी घटनास्थल पर पहुंचे और लोगों को समझा बुझाकर शांत कराया। वहीं भीम आर्मी जिला उपाध्यक्ष विजय अंबेडकर ने मीडिया के सामने अपना आक्रोश व्यक्त करते हुए कहा कि प्रयागराज में दिनों दिन हत्याएं बढ़ रही है और एक भी खुलासा नहीं हो पा रहा है, जिसके चलते पूरे प्रदेश में जंगल राज कायम है।
आज थाना सोरांव क्षेत्र के अंतर्गत सराय दीना नामक गांव में दो शव मिलने की सूचना पुलिस को प्राप्त हुई। पुलिस द्वारा तत्काल मौके पर पहुंचकर शव का पोस्टमार्टम कराने की कार्रवाई की जा रही है। घटना के प्रारंभिक कारणों में जमीन का विवाद सामने आया है। इसमें पुलिस ने दो संदिग्ध व्यक्तियों को अपनी हिरासत में ले लिया है। आगे की विधिक कार्रवाई की जा रही है।
फिलहाल पुलिस लाश को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। लोगों का आक्रोश देते हुए पुलिस ने दो संदिग्ध लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है और पुलिस आगे की विधिक कार्रवाई की बात कर रही है। INBCN NEWS के लिए प्रयागराज से रवि चंद्रा की रिपोर्ट।